हाई गाईस वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कॉस्टाग यूटा का पूरा गेम प्ले इन डाइनमोंस वर्ल्ड तो अब हम डाइनमोंस वर्ल्ड को ओपेन करते हैं और यह ओपेन हो रहा है आप देख सकते हैं यह बस हो ही चुका है और यह ओपेन हो गया हम प्ले पर क्लिक करेंगे और अब यह हम आ चुके हैं कॉस्टाग यूटा वर्ल्ड में आप देखें यहां पे मैं इसको सब्सस्टाग करता हूँ और आप देखें हम आएक कॉस्टाग यूटा में और अब हमें इससे बैटल करना होगा तो उसके लिए मैं पहले जो डाइनमॉंस हमें चाहिए बैटिल के लिए उनको मैं सेलेट कर लेता हूँ तो वो डाइनमॉंस अभी मैं सेलेट करता हूँ एक अर्माडिगो को और एक तजेर को ले लेता हूँ कि यह ठीक है मैं इससे बैटिल करता हूं देखता हूं के सो माच चुके है बैटिल के लिए इसका नाम डेरियो है और यह बोल रहा है how about a friendly match ओके तो इसके पास quacko है तो quacko से fight करने के लिए armadigo perfect है तो अब मैं furnace यूज़ करता हूं इसने अपना attack increase कर लिया furnace से और इसने quacko leaf strike यूज़ किया है मैं flames will यूज़ करूंगा और अब इसने spore shot यूज़ किया फिर से अब मैं quick attack और यार critical बोलगे उतना अलका लगाया उसको यह armadigo का scratch और यह quacko ने फिर से leaf strike का यूज़ किया तो अब मैं फिर से scratch करूंगा और बस एक shot और यह गया काम से मैं flash का यूज़ करता हूं तो अब यह गया तो अब हमारे सामने है aviatos तो इससे battle करने के लिए मैं armadigo का यूज़ करूंगा और walcan का यूज़ करता हूं तो अब मैं यूज़ करता हूं हील फायर कैन देखता हूं कहा है हील फायर ओ यहां पर है मैं फ्लेमस्विल यूज़ करता हूं एक फ्लेमस्विल से शायद इसको हाइपनो हो जाएगा कोशिश करते हैं शायद अरे नहीं हुआ कोई बात नहीं अभी यह इसने मिस कर दिया तो मैं scratch का यूज़ करूंगा औ और अगर हमें एक चांस और मिला तो हम जीत जाएंगे मतलब जीतने के चांसे बहुत ज्यादा हो जाएंगे क्योंकि मैं सिर्फ तब तजेर की मदद से हरा दूंगा इसे तजेर आ गया तजेर मैं थंडर ब्लास्ट का यूज़ करता हूं वाउ इसका बहुत ज्यादा तो अब इसका एकसपी आ चुका है मैं इसको लेवलब कर देता हूं और अब इसका अटाक इंक्रीज हो गया डिफेंस अब इंक्रीज हो चुका है और इसका फिर से एकसपी भी लगबग कंप्लीट होने ही वाला था ठीक है कोई बात नहीं हमें रिवार्ड मिल गया है तो अब हम चलते हैं आगे यह बोल रहा है वाव यू आरा सम आई स्टिल है लॉट टू लर्न ठीक है जा फिर तो इसका इनिटिंग आई विल हैंग यह तो अब आप देख सकते हैं हमें बैटिल करना होगा हम नेक्स्ट बैटिल करेंगे एक मिनिट मैं सेलेट कर लेता हूं यह यह वाला डाइनामऊन फायर का कौन सा सेलेट करूं को सवाब वाद ठीक रहेगा लाएगा टॉर्ची मों एक बढ Gwenará को हम एक बार चेक कर लेदे हैं इसके पास कौन सा डाइनामोन से फिर हम सेलेट करेंगे यह गार्ड है तो इसके पास कौन सा डॉनानमोन तो चुनिग किया है ऐसा मुझे लग रहा है तो ठीक है मैं टॉर्चिक से फाइट करता हूं टॉर्चिक की मदद से तो मैं इसे पहले पाउर पर देता हूं एक जिससे यह ज्यादा स्ट्रॉंग शॉट मारेगा और अब इट्स टाइम टू रॉक स्क्रैच और अब मैं हील फैर यूज करूंगा दूसरा कोई आप्शन नहीं एंफ्लेम है तो मैं एंफ्लेम नहीं करना चाहता अब है शॉक वेव अब मैं एंफ्लेम करूंगा इंफ्लेम से अभी मेरा हेल्थ रिकावर हो चुका है और अटाइक भी ज्यादा हो चुका है अब मेरा और इसने अभी इन्रेज कर लिया तो मैं अब फैर स्टॉंग यूज करूंगा लगता है यह बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग शॉट मारेगा ओ माई गॉड़ इसने हीलिंग स्प्रे की जरूरत पड़ेगी नहीं तुम्हें बिना हीलिंग स्प्रे के तो हरा नहीं सकता है इसे यह गैरेंटी है लेकिन मैं तब तक विंगर जब तक मेरे पास है तब मैं उसका यूज नहीं कर रहा हूं ओ वाउ विंगर का यह आइस बग का अटक बहुत ही पर ने और इसने सोनिक शॉक का यूज किया अब मैं फिर से सोनिक शॉक यूज करूंगा सोनिक शॉक क्रिटिकल इसने फायर स्टॉर्म क्रिटिकल किया मैं फिर से सोनिक शॉक क्रिटिकल करूंगा अरे यह इसने मिस कर दिया ओके कोई बात नहीं मैं बबल बस्ट का यूज करता हूं शायद यह मर जाएगा बबल बस्ट से येस मारा गया तो अब मुझे जरूरत है बैटिल में इसकी टॉर स्प्रेल ले लेता हूं मिरे पास दूसरा कोई option ही नहीं है मैं firestorm यूज करता हूं अभी और अब मैं एक और firestorm यूज करूंगा इसने flash का यूज किया अब मैंने firestorm यूज कर लिया इसने spore shot का use किया तो अब मैं scratch का use करता हूँ क्योंकि scratch से शायद धम ज्यादा इसको effect मार पाएंगे येस अब इसने rock shield कर लिया है ending में जब game end वने वाला है तब इसने rock shield use किया, okay मैं फिर से scratch करता हूँ इसको और ओ, थोड़ा सा health बागी रह गया इसने flash critical किया है मैं quick attack करके game over कर देता हूँ इसका game over quick attack critical था और अब हम जीत चुके है amazing you win और अब later कर देते हैं इसे हमारे पास उतना नहीं है पैसे, वो sorry shards तो मैं फिर से इसको भी later कर देता हूँ और हमें shards मिल चुके हैं 600 और coins 12 एक avalanchi can cool और अब हमारा रास्ता खुल चुका है वो यहाँ पर हमारा रास्ता अब यह जो green land है वहाँ पर खुल चुका है तो अब हम चलते हैं यहाँ पर battle करने, यहाँ पर तो एक ही है boss तो उससे हम battle करने के लिए एक मिनिट हम पहले चलके देख लेते हैं इसके पास कौन सा dynamons है अब हम battle करेंगे इससे वो इसके पास falcon है तो इससे battle करने के लिए हमें use करना होगा वैंपिक्स का और मैं साथ में इससे भी ले जाता हूँ शायद जरूरत पड़ेगी हमें और फिर मैं इससे भी ले लेता हूँ शायद इसकी भी जरूरत पड़ेगी और फिर अब हम चलते हैं battle के लिए तो मैं आ चुका हूँ अब इससे battle करूँगा जिन्नी जिसका नाम है और falcon उससे battle करने के लिए मैं यूज़ करूँगा टेल्टन का टेल्टन स्क्रैच और अब इसने यूज़ किया है fireworks जो strong है तो weak है लेकिन अब मैं shock के भी यूज़ कर रहा हूँ और इसने bite यूज़ किया अब मैं यूज़ करूँगा tentacle grips शायद इसको sickness अरे यार sickness नहीं हुआ इसको कोई बात नहीं हम इसको kill कर देंगे पका ये तो scratch और अब मैं यूज़ करूँगा ओ माई गॉज़ इसने पूरा का पूरा गेम ही बदल दिया मैं shock wave यूज़ करके फिर भी हम जीत गए इसकी वाट लग गई और हमारे सामने आगया है तो इससे लड़ने के लिए मुझे जरूरत पढ़ेगी electric की या leaf की तो मैं electric तो अभी मेरे पास था लेकिन मैंने उसे वापस वहीं पे छोड़ाया तो मैं अब इसको healing spray देता हूँ दूसरा कोई option ही नहीं है मेरे पास healing spray दे दे रहा हूँ मैं टेल्टन को यही battle कर सकता है अगर मैं वैंपिक्स या फ्लेरियन से battle कर वाँगा तो 100% टेल्टन ही जीतेगा उसमें इसलिए ओ इसने sickness का यूज किया है कोई बात नहीं मैं rage root का यूज करके इसको scratch करता हूँ और scratch and rage root critical very good इसने scratch किया मुझे फिर से अब मैं मैं भी scratch करता हूँ मिर पास दूसरा option नहीं है यह miss हो गया ओ शिट इसने winter chills यूज करके मेरा attack decrease कर दिया है यह बहुत ही शांदार player है shock wave water quality में मैं आपको बदाता हूँ water quality में hydron और duxedo और winger बहुत ही दमदार player होते है बहुत ही ज्यादा strongest player होते है यह और फिर टेल टन भी आता है लेकिन उन तीनों के बाद आता है टेल टन फूर्थ नमबर पे पहले तो duxedo बहुत सबसे नमबर वन है और second पर है hydron और third है winger यह जो हमें winter डेल में जो grabble मिलता है वो ice वाला वो उतना effective shot नहीं मारता है वो सिर्फ defense उसके पास ज्यादा होता है उससे हमें कुछ फाइदा नहीं होता वो बहुती डूप पोकिमोन है अब मैं यूज करूंगा scratch का और electric में तजेर सबसे अच्छा पोकिमोन है और फिर उसके बाद है बजीली वो जो घोडा जैसा रहता है और अब हम जीत चुके हैं मैं आज को अब मैं later कर देता हूं इसे और इसका भी level आ चुका है मैं इसे भी later कर देता हूं और हमें मैं reward मिल चुका है बहुत अच्छी बात है तो अब मैं battle करूंगा इससे तो हमें उसके लिए शायद इसकी जरूरत पड़ेगी और शायद इसकी भी जरूरत पड़ेगी तो मैंने ले लिया इन सब को अब मैं चलता हूं battle के लिए तो दूसरा कोई dynamo तो नहीं है high level में मैं एक बार देखता हूं यहां पर कौन इसके पास तो ही बोल रहा है मुझसे पहले यह कीप आ लेगा ओके देखते है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर टॉर्चिप हाया है हमारे सामने तो टॉर्चिप लेवेल 16 का है तो मैं इसे हराने की पूरी कोशिश करूँगा क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा हाई लेवेल में है टॉर्चिप ठीक है मैं अब कोशिश करता हूँ पॉईजन बाइट आप देख सकते हैं इसको ज्यादा कुछ एफेक्ट भी नहीं हो रहा है पॉईजन बाइट का बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉंग लेवेल में है यह इसने इनफ्लेम कर लिया ओ माईगाड इसका आटैक क्रिम्सन के जितना हो चुका है क्रिम्सन से ज्यादा हो चुका है मैं अब फ्लेम्स फिल उस करोंगा शायद हाइट नहीं आया कोई बात नहीं मैं फिरसे अब वालकेनों का यूज़ करता हूँ हील फायर नहीं आ रहा है क्रिम्सन का वो इसने मिस कर दिया क्रिम्सन और अभी एक क्विक अटैक ओ वेरी इफेक्टिव वेरी एफेक्टिव बहती दमदार शॉट था यह अब मैं यूज़ करूंगा फ्लेम्स विल का फिर से मैंने हीलिंग स्प्रेइ यूज़ कर लिया है अपना हेल्थ को रिस्टोर करने के लिए और इसको हाइप नो हो चुका है और मैं यूज़ कर लेता हूँ पॉईजन बाइट नहीं हरीकें हरीकें से इसकी वाट तो लग है यह जो इसका नाम है स्पार कट हाँ अब मैं पॉईजन बाइट का यूज़ करता हूँ पहले अब मैं नेक्स्ट यूज़ करूंगा हरीकें इसने भी स्मोक स्क्रीन का यूज़ किया है मैं अब हरीकें देता हूँ इसे पहले अटैक डिक्रीज होगा इसका अब मैं यू कि इसे मार देता हूं एक मिनिट लेकिन तजेर की मदद से मारूंगा मैं तजेर को भी थोड़ा एकस्पी मिले गया और हम मैच जीच चुके हैं इसका लेवलब बाच कुका है लेकिन मेरे पास शाट नहीं है तो मैं इसको लेटर कर देता हूं और इसका आचुका है तो मैं इसे देता हूं शाट्स इसके लिए और पिशन प्देस का अच्ट का बढ़ चूका है और अब यह लेवल 12 का हो चुका है अब मुझे रिवार्ड भी मिल चुका है 800 शाट्स 14 कॉइंस 1 हिलिंग स्प्रे अब मैं चलता हूँ बैटिल के लिए से बैटिल करूंगा लेकिन अक बार देख लेते हैं जाकर इसके पस़से डानमॉंस है लेविल के इसके पास पॉडा पॉड है तो मुझे इसके लिए जरूरत पड़े तो गाइस अब अपने सभी डाइनमोंस हील हो चुके हैं जो हमें चाहिए फाइट के लिए और मैंने इसी बीच थोड़े डाइनमोंस और पकड़े हैं उनमें से एक है पाइथन लेवल 14 के दो पकड़े हैं मैंने पाइथन लेवल 14 के और मैंने एक शैडोल को भी पकड़ा है जो लेवल 13 का है और एक ग्रबल भी पकड़ा है जो लेवल 13 का है तो अब हम चलते हैं बैटिल के लिए इस से और बैटिल स्टार्ट हो गया अब मेरे सामने है पोड़ा पॉड़ अब मुझे पोड़ा पॉड़ से लड़ना है मैं तजेर का यूज़ करूँगा और इसका थं और इस बार मैं फिर से इसका डिफेंस कम करूँगा शौक वेव यूज़ करके इसका डिफेंस अब कम हो चुका है अब इस टाइम फर एक और थंडर ब्लास्ट और मुझे अब नहीं लगता कि मुझे आयन बीम यूज़ करना चाहिए क्योंकि लेकिन मैं फिर भी यूज़ होता हूँ लेकिन इसकी लगर अच्छा था इसका इसलिए यह बच गया यूज़ अब बहुत हो गया अब मैं इसको बाइट करके अटा जाता हूँ कि ले गया काम से अब मुझे बैटिल करना है विंगर से तो अब मुझे इसमें एलेक्ट्रिक डाइनमों स्काइज ज्यादा यूस होने वाला है तो मैं हीलिंग स्प्रे ले लेता हूँ एक और फिर अब मैं ज़रा टेल्टन का भी हेल्प ले लेता हूँ है और मैंने अब इसका शौक वेव यूस किया है और अब ये मुझे कनफ्यूस कर रहा है अब मैं फिर से टेल्टन टेल्टन को हटाक के तजयर को ले लता हूं और एक रेज रूट का यूज करूँगा मैं और रेज रूट को यूज करने के बाद शॉक वेव जो बहुत ही धमदार शॉट था अब इसने सोनिक शॉक यूज किया मैं क्या करूँँगा मैं थंडर ब्लास्ट यूज करता हूँ ओके इसका डिफेंस और कम हो चुका है अब मैं शॉक वेव यूज करूँगा एक बर और ओ इसने मुझे चांस ने दिया ठीक है मैं टेल टन का यूज करता हूँ इसके टेंटेकल ग्रिप्स मैंने यूज कर लिए और अब ये अवलांची यूज कर रहा है वाउ सामने आ गया है शेल बाई जो लेवल 16 का है तो अब हमें इससे लड़ने के लिए यूज करना होगा ही लिंग स्प्रे तो नहीं है हमारे पास तो अब हम यूज करेंगे मैं एक रेज रूट यूज करता हूँ और मैं शॉक वेव यूज करता हूँ अब और इसका डिफेंस थोड़ा कम हो चुका है रे यार मिस कर दे प्लीज ओ एक शॉट मारा है इसने अब मेरे पास रेज रूट भी खतम हो चुका है ऑफ मैं क्या यूज करों मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है ठीक है फिर भी मैं थंडर ब्लास्ट यूज करता हूँ और अब जो भी करना है तेल्टन कोई करना है मतलब फ्लेरियन कोई करना है क्योंकि टेल्टन भी अब मरने यह वाला है अब इसका मैंने शॉक वेव यूज किया और डिफेंस कम हो चुका है इसने विंटर चिल्स यूज किया आटैक कम कर दिया मेरा ठीक है मैं स्क्रैच का यूज करता हूँ अभी और अब इसने फिर से विंटर चिल्स यूज किया और शायद इसने एक बार और विंटर चिल्स य और यह गया काम से वो टेल्टन ने हरा दिया इसे वेरी गड़ आमेजिंग और मैं लेटर कर देता हूं इसे और में रिवार्ड मिल चुका है और अब मैं जाओंगा बैटिल करने किस से मैक्सवेल से तो उसके लिए मैं पहले अपना टीम सेरेक्ट कर लेता हूं मैं शाद क्रिम्सं को क्रिम्सं का यूज करूंगा और पाइफन तो अभी रेडी नहीं है तो पाइफन का नहीं और फिर विंगर ओके विंगर ओके और यह वैंपिक्स ले लेता हूं हाँ ठीक है चलो एक बर देखते हैं उसके पास पूम से डाइनमॉंस हैं एक बार देख लेते हैं ठीक है भाही तू अपने डाइनमॉंस दिखा वोओ psychologist के पास तो पिंगो है तो इस से लड़ने के लिए हम अभी इस से नहीं लड़ सकते हैं तब उससे बात कर लेते हैं यह जो कमेंट बॉक्स की तरह थ्री डॉट्स लगा के उचल रहा है और फिर बोल रहा है लुकिंग फार बोट है वेल लुक नो फर्दर आइम क्रेस्टोस और माइबोट इस रेड़ी वन प्राब्लम त्रू आइम सिक्ट तो अभी यह बोल रहा है डेरियो बोल रहा है सी सिक्नेस या अधा से डॉनर तो मैं ग्रैंडमा हलगा कें मेक अ क्योर मीट हर इन दे विलेज तो अभी यह जो क्रिस्टोस है उसको यह दवा चाहिए अब दवा भी हमें ही लेके आना पड़ेगा ठीक है तो मैं चलता हूं इसके पास अब यह दादीमा कमेंट बॉक्स लगा के उचल रही है ठीक है तो ऐसे ड seulement सकता है यह दो टो सी शिकने के नहीं हरा तो आदीमा मैं यह जो लूनरा धिश्ट मेंट रही है अब यह हमारा जो टेंपल रूइन्स में जो मिला था मैं फेरग्यूस अंजिस का आमने चश्मा डूंड के दिया था यह बोल रहा है वी हाव मेनी आफ देम इन देंपल रूइन्स में यू बी मेभी यू शुड़ को बैक देर इफ यू नीड सम ओके ठीक है तो हमें फाइ च ज्यादा लेवल के डैनमोंस का यूज नहीं करूंगा क्योंकि ज्यादा लेवल के डैनमोंस का यूज करने का कोई जरूरत ही नहीं है तो मैं यह जो भी मिनी लेवल में है थोड़ा कम लेवल में उनका यूज करता हूं और पहले मैं यहाँ पे जाता हूं नहीं यहाँ पे और मैं आ चुके हैं यहां पर और अब यह जो हमारा उपोनेंट है वो है फिनी कॉन तो इससे मैं बैटल करूंगा इससे बैटल करने ठीक है में जा को ठीक है चलो मैं फाइरवक्स का यूज करता हूं अभी वाव फाइरवक्स और अब मैं यूज करूंगा फॅरस जश्से अपना अटाक इंक्रीस होगा और उसका हेल्थ हिए टिक्रीस होगा और अब इसने स्क्रेच का यूज किया मैं फिर से फॅरनेस यूज करूंग ऑग्स्सु ओग्स है enmвой मैं सिर्फ एक शाट यूज करूँगा देता हूं और हमें एक हब मिल गया है आप देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूं यहां पर अब देखिए यह है लुनार हब्स ठीक है अब हम दूसरा बैटल करेंगे यहां पर मैं आ गया हूं यह फ्लोविंगो है लेवल में है यह तो मैं फैर वरक्स का यूज़ कर रहा हूं और नेक्स्ट मैं यूज़ करूंगा एंडरेज और फिर फरनेस अगर इसने मुझे जिन्दा छोड़ा तो मैं फरनेस दरूर यूज़ करूंगा शायद यह मुझे मार देगी ओ सोलार फैर ओ माइगाड सोलार फैर का इसने भी यूज़ क आई लाइक इट तो अब मैं स्क्राइच कर देता हूं उसे और यह गया काम से तो अब हम जीत चुके हैं अमेजिंग यूविन और मैं इसको लेवल पने करूंगा हमें एक और हब मिल गया आप देख सकते हैं रिवाड में और अब मैं एक बैटिल यहां पर करता हूं चैहें घृत वंगर से बैटिल करना होगा हमें तो मैं उसके लिए इसका यूज़ करूंगा भजी लेख स्टेटिक शॉक स्ट्राउंग क्रिटिकल के तो अभी इसने यूज़ किया स्वूनिक शॉक क्रिटिकल वाव बहुती दमदार शॉट था यह मैं स्क्राइच यूज करूंगा अभी और यह लगता इसको ज्यादा कुछ कुछ दंदार रहा है नहीं मेरे शौट का इसके उपर मैं एक और स्क्राइच करस्ट हो यार जार बहुत ही कम एपक्ट्ट होताओ इसके वर त्वीच एक्षर में त्वब้स है अलगर फिक अटेक ऑखेज़ कुछ 5 कय दस बज़ा का भी वाट लग जाएगा क्योंकि वह कम लेवल का है और हिल्थ भी उसका कम है अब होप चॉप की बारी है होप चॉप का स्क्रैच यूज करूँगा और फिर इसका ओ माई गॉड बहुत ही जबर्दस बहुत सई बहुत सई हमारे लिए सई नहीं है उसके लिए सई अरे यार कंफियूज मत किया कर भई ठीके कर ले कर ले हमारे पास क्रिक आटैक है हम क्रिक आटैक से तुझे आसानीसे मार देंगे और यह गया और अब हम जीच चुके हैं हमें अब हल ट debuted इसे कूल कर जाँं अब मुझे डाइनमान्स दूसरे चेंज करने होंगे किम देंढ है तो मैं एक सेल ली नहीं है एक सो लेड़ा है विए सब्सक्राइब यहां पर यहां पर कोई को सानग की तो एक वो है जो जोलट तो मैं भी scratch करता हूं इसे और Thunder Blast आ चुका है मेरा और Thunder Blast मैं यूज़ करके इसका defense decrease कर दूँगा Thunder Blast strong अब यूज़ करने का time है Enrage लेकिन अभी वो load नहीं हुआ है तो थड़ा हम wait करते हैं और इसने फिर से मुझे भी स्क्राइच किया अब मैं यूज करूँगा एंडरेच और इलेक्ट्रिक पंच फिर ये जो जोल्ट इलेक्ट्रिक में उतना मतलब ज़्यादा जबर्दस नहीं होता है बजील बहुती स्ट्रॉंग होता है तजियर के बाद बजील है फस्ट तजियर सबसे ज्यादा स्ट्रॉंग है इलेक्ट्रिक में उसका यूज करना चाहिए हमेशा और उसके बाद बजील है ता जstill शेहर के बाद बजील है, और ये जो जॉयरप कि गॉट मैं लिखायए हुआ हो इक और हब भी हमता हुआ है, मैं एक बड़ देख की हबब मिले हैं फुर हबम मिल चुका है, बस हम TP- 1 घर बार पाना है तो मैं शायद मुझे लगता है हम यहां पर हमें मिल जाएगा वह तो मैं पहले तो यह जो इलेक्ट्रिक का डाइनमॉन था उसे मैं चेंज करता हूं किससे बजील को तो अब भी हरा दिया था उसने मैं यूज करूंगा हमजी का चलो चलते हैं फिर यहां पर आगया मैं और यहां पर जो डाइनमॉन है वह स्पिड रेड वाव बहुत ही गजब यार मैं अब इसको टेंटेकल ग्रिप्स देता हूं शायद इसको सिकनेस नहीं हुआ और इसने नाइट फॉल यूज किया तो मेर में पास भी वी इंटरचंशी और इसने मेयरा करे अपना इंक्रीज किया था और मैं अपिसका टैक कम करके मैं अपना इंक्रीज कारणि भी हॉए इसनि सयंक लाइव एय़ बहुत ही शार्प है बहुत ही ज़्यादा जबरदस शॉट खेल रहा है तो लगता है अब मर जाएगा बस एक शॉट और अरे यार टेलिटा नहों के तो पिट रहा है लेवल एट में होने के बहुजूद कम जेगा आधा हिल्थ तो खतम करना ही चाहिए था तुझे तो ठीक है यह कंप्लीट कर रहा है फिर भी आधा हिल्थ बस ओ शिट अब हम यूज़ करेंगे हमजी का दूसरा कोई अप्शन नह बहुत ही अलग टाइप का अब अपना हेल्थ डिक्रीज होते ही चले जाता है पॉज़न पाइट के वज़े से इसने इमिंग भी कम कर दिया यह लो सोनिक शॉक का मैं फिर से यूज़ करता हूं और अभी यह गया काम से अब यह हमजी गई और हमें हर्ब मिल गया है हम चलते हैं यह से आप देख सकते हैं मेरे पास फाई हर्ब्स हो गया है तो अब मैं चल रहा हूं कॉस्टा ग्यूटा में कॉस्टा ग्यूटा में आ गया और वो कहा है ग्रैंड मा कमेंट बॉक्स वाली मैं उन्हें आप दे देता ह यह अंकल बहुत ही ज्यादा परेशान लग रहे हैं काले होगा है पूरे अंकल ठीक है आप ले लो ठीक है और यह हमें मिल गया रिवार्ट बहुत ही अच्छी बात है चलो और अब यह नो नाउ वेर डिट यू वांट तो गो अब हमें वहां पर जाने का रास्ता मिल चुका है तो हम चलेंगे वहां पर लेकिन यह मैक्सेंशल कोहरा यहांपर यह पहि यम पास पेंगो है मतलब मुझे एलेक्ट्रिक डैनमोन की जरुरत पड़ेगी तो मैं यूज करूंगा किसको किसका ये तजे तजे अभी हील नहीं वाए ये ओ शिट ठीक है गाइस अब हम अपने तजेर के हील होने तक कवेट कर लेते हैं क्योंकि जो डैनमोन्स हमें चाहिए ब बैटिल में वो अब सभी हील हो चुके हैं तो हम चलते हैं बैटिल के लिए मैक्सवेल के साथ और अब ये फाइट शुरू हो चुका है और मेरे सामने है पेंगो तो इससे लड़ने के लिए मैं यूज करूंगा तजेर का तो मैंने तजेर को यूज किया है तजेर का और ब मैं यूज करूंगा शॉक्वेव अब देख सकते हैं शॉक्वेव क्रिटिकल था वाव अमेजिंग इसने हरीकेन ओ और अटैक कम कर दिया इसने हमारा यह अच्छा नहीं वा अरे यार यह मिस्ट कर दिया इसने अरे वह ठीक है चल जान दे जाने दे और यह थंडर ब्लास्ट अरे यार ठीक है कोई बात नहीं अब हम फिर से अभी आयन बीम का यूज करेंगे जो हमारा स्पेशल अटैक है वाव अमेजिंग बहुत ही जबरदस्ट अब मैं बाइट का यूज करूंगा और यह गया पहंगो तो गया बहुत ही अराम से और अब मैं यहां पर यूज आइपनों में चले गया है इसने अन्रेज कर लिया ओ माई गॉड यह बहुत ही इसका करेक्ट स्किल इसने यूज किया करेक्ट टाइम पर इसको अब हराने के लिए मैं क्विक अटैक का यूज करता हूं अरे यार थोड़ा दमदार शॉट मार भाई ने तो हम आर जाएंग ठीक है तो मैं अब यहां से आके मैं क्रिम्सन का वाल्केनों यूज कर लेता हूं और यह गया काम से गया हां गया और अब हमारा ओपोनेंट है वो है फ्लैम बोर तो अब इसको हराने के लिए मैं यूज करूंगा क्रिम्सन के हील फैर का वाव क्रिटिकल बहुत अच्छा बहुत सभी है अब मैं यूज करने काँ वाल्केनों और यहicar करिटिकल वाव यह बहुत ही सब क्रिटिकल दे रहा है सब शाठ्ब्र अच्छी बात है हमारे लिए और अब मैं यूज़ करेंगा पॉज़न पाइट क्रिटिकल वाव ये भी क्रिटिकल वाव इसके सभी शॉट्स क्रिटिकल जा रहा है अच्छी बात है बहुत लेट से तुने इन्रेज किया अपने आपको लेकिन कहीं और जाके यूज़ करना अपना इन्रेज और हम जीत और मैंने कूल कर दिया इसे और आप देख सकते हैं पूरा कॉस्टा ग्यूटा बनलॉक हो चुका है यह पूरा हमारे कबजे में है तो आज का वीडियो यहाँ पर खतम होता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के स